हेलो दोस्तों, RK Mix Entertainment channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको World Tourism Day के बारे में पूरी जानकारी दूंगा। यह कब मनाया जाता है, क्यों मनाया जाता है, इसके मनाने का क्या महत्व है, कब से इसकी शुरुआत हुई, ऐसे ही सारी छोटी बड़ी जानकारी मैं आपको इस दिन के बारे में देने वाला हूं। मगर दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोज़ टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आजकल छुट्टियां शुरू होते ही लोग घूमने फिरने की योजना बनाना शुरू कर देते हैं ताकि रोज़ की तनावपूर्ण और दौड़ भाग भरी ज़िंदगी से निकलकर अपने परिवार व बच्चों के साथ सुकून के दो पल गुजार सकें और कुछ यादगार पल अपनी सुनहरी यादों के पन्नों में जोड़ सकें। ऐसे में World Tourism Day का महत्व बढ़ जाता है। पर्यटन के प्रति लोगों के इस बढ़ते रुझान को देखते हुए संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संस्था ने 27 सितंबर 1970 को हर वर्ष 27 सितंबर को विश्व पर्यटन दिवस मनाने का निर्णय लिया था। World Tourism Day मनाने का मुख्य उद्देश्य लोगों को पर्यटन के महत्व को समझाना, पर्यटन के प्रति लोगों को जागरूक करना और अधिक से अधिक लोगों को पर्यटन उद्योग से जोड़ना है। साथ ही साथ विदेशी पर्यटकों को अपने देश आने के लिए प्रोत्साहित करना या आकर्षित करना तथा पर्यटन से अपने देश की आर्थिक स्थिति मजबूत करना। World Tourism Day विश्व भर के लोगों को यह बात भी समझाने के लिए मनाया जाता है कि किस प्रकार पर्यटन वैश्विक रूप से सामाजिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक और आर्थिक मूल्यों को बढ़ाने तथा आपसी समझ व परस्पर सहयोग को बढ़ाने में सहायता कर सकता है। World Tourism Day के दिन कई तरह के क्रियाकलाप किए जाते हैं। विश्व पर्यटन दिवस को हर साल किसी न किसी सामाजिक सरोकार के विषयों को थीम बनाकर मनाया जाता है। वर्ष 1980 में सबसे पहले विश्व पर्यटन दिवस को सांस्कृतिक विरासत और शांति और आपसी समझ के लिए संरक्षण के लिए पर्यटन का योगदान इस थीम के साथ मनाया गया था, जबकि विश्व पर्यटन दिवस 2018 की थीम थी टूरिज्म एंड डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन और विश्व पर्यटन दिवस 2019 की थीम थी tourism and jobs a better future for all. दोस्तों, हर साल संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संस्था, जिसे इंग्लिश में United Nation World Tourism Organization UNWTO के द्वारा किसी एक देश को मेज़बान देश बनाया जाता है, जो कि उस वक्त ज्योग्राफिकल ऑर्डर पर होता है। इससे पूरे विश्व के देशों को एक एक करके मेज़बानी करने का मौका मिलता है और पूरे विश्व के देशों में पर्यटन को बढ़ावा देने का अवसर मिलता है। World Tourism Day के अवसर पर अनेक कार्यक्रमों का आयोजन किया जाता है, जिसमें उस देश के सांस्कृतिक, आर्थिक, सामाजिक और राजनैतिक मूल्यों को दिखाया जाता है।
बाकायदा पोस्टर जारी कर पूरे विश्व को संदेश दिया जाता है। World tourism day के दिन पर्यटन से संबंधित जानकारियों को देकर पर्यटन के प्रति लोगों को जागरूक करने का प्रयास किया जाता है तथा लोगों को पर्यटन का महत्व, उससे होने वाले फायदे के बारे में बताया जाता है। विश्व पर्यटन दिवस को स्कूल कॉलेजों में भी बड़े उत्साह से मनाया जाता है। World tourism day के अवसर पर अनेक कार्यक्रमों का आयोजन किया जाता है, जैसे World Tourism Day से संबंधित निबंध प्रतियोगिता, भाषण प्रतियोगिता, चित्रकला प्रतियोगिता, फोटोग्राफी आदि। टूरिज्म से जुड़े लोग स्कूल कॉलेजों में जाकर World Tourism Day के महत्व या उससे संबंधित जानकारी किशोर व युवाओं को देते हैं। दोस्तों, World Tourism Day 2019 के लिए भारत को मेज़बान की भूमिका दी गई थी। World tourism day 2019 के लिए UNWTO ने एक पोस्टर भी जारी किया था, जिसमें भारत के पारंपरिक नृत्य मुद्रा को दिखाया गया था। दोस्तों, विश्व पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए सबसे पहले वर्ष 1980 में संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा 27 सितंबर को विश्व पर्यटन दिवस मनाया गया। 27 सितंबर को विश्व पर्यटन दिवस मनाने का मुख्य कारण यह था कि 27 सितंबर 1970 को संयुक्त राष्ट्र ने विश्व पर्यटन संगठन का संविधान स्वीकारा था। World tourism day के अवसर पर UNWTO के महासचिव द्वारा हर साल एक संदेश आम जनता को भेजा जाता है। दोस्तों, World Tourism Day को पूरे विश्व में बड़े उत्साह से मनाया जाता है, लेकिन पर्यटन उद्योग से जुड़े लोगों के लिए यह दिन और भी खास हो जा हो जाता है। जहां एक ओर पर्यटन से संबंधित अनेक प्रतियोगिताओं का आयोजन किया जाता है, वहीं दूसरी ओर पर्यटन से जुड़ी जानकारियों को एक दूसरे के साथ विभिन्न माध्यमों द्वारा शेयर किया जाता है। इसमें विभिन्न पर्यटन उद्यमियों, संगठनों, सरकारी एजेंसियों की महत्वपूर्ण भूमिका रहती है। इस दिन पर्यटन से संबंधित जानकारियों को देकर पर्यटन के प्रति लोगों को जागरूक करने का प्रयास किया जाता है। पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए अनेक देशों द्वारा अनेक तरह की योजनाओं का शुभारंभ समय समय पर किया जाता है, जिसमें पर्यटकों के लिए सभी सुविधाओं के साथ साथ कई सारे सस्ते व अच्छे पैकेज शामिल होते हैं, जैसे सस्ते हवाई टिकट या होटलों में भारी डिस्काउंट आदि, जिससे पर्यटक उनके देश घूमने आ सकें। दोस्तों, दुनिया के हर देश में पर्यटन उद्योग एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है वहाँ की अर्थव्यवस्था को मजबूत करने में। वैसे विकासशील देशों के लिए पर्यटन उद्योग एक मुख्य आय का स्रोत बनता जा रहा है, इसलिए हर देश अपने देश में पर्यटन का बढ़ावा देने के लिए हर संभव प्रयास करता है। एक आंकड़े के अनुसार भूटान, कंबोडिया, मालदीव, मलेशिया आदि जैसे छोटे देशों के लोग लगभग 40 परसेंट लोग पर्यटन से रोजगार प्राप्त कर अपनी जीवन यापन करते हैं। दोस्तों, पर्यटन से जहां एक ओर सरकार को राजस्व प्राप्ति होती है, वहीं दूसरी ओर लाखों लोगों को रोजगार भी मिलता है।
एक आंकड़े के अनुसार पूरी दुनिया में करीबन 300 मिलियन लोगों को पर्यटन से प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से रोजगार मिलता है, यानी हर दस में से एक आदमी पर्यटन से जुड़ा है। यह क्षेत्र महिलाओं और पुरुषों को बराबर रोजगार का मौका देता है। पर्यटन उद्योग दुनिया भर में दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। यह देश की आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के साथ साथ लाखों लोगों को रोजगार भी देता है। इस उद्योग की खास बात यह है कि इस उद्योग से लोगों को रोजगार पाने के लिए किसी उच्च डिग्री या तकनीकी शिक्षा में दक्षता की जरूरत नहीं है। शॉर्ट टर्म कोर्स कोर्स या आवश्यक ट्रेनिंग लेकर भी इस क्षेत्र में रोजगार प्राप्त किया जा सकता है या स्वरोजगार से जुड़ा जा सकता है। पर्यटन क्षेत्र लोगों को कई तरीके से रोजगार मुहैया कराता है, जैसे होटल मालिक, मैनेजर, रेस्टोरेंट मालिक, ट्रैवल एजेंट, टूर और travel operator, event organiser, cook, tourist guide आदि। दोस्तों, भारत में भी पर्यटन उद्योग भारतीय अर्थव्यवस्था को मजबूती प्रदान करने के लिए महत्वपूर्ण है। भारत में भी हर साल लाखों लोगों की संख्या में पर्यटक आते हैं, जिससे सरकार को अच्छी खासी राजस्व की प्राप्ति होती है, जिससे अर्थव्यवस्था को मजबूती मिलती है और कई सारे लोगों को पर्यटन से रोजगार मिलता है। हमारे देश में भी पर्यटन का अपना ही महत्व है। भारत ने आधुनिक तकनीक से बने नए पर्यटक स्थलों के साथ साथ अपनी पुरानी सांस्कृतिक पुरातात्विक धरोहरों को भी बड़ा सजा संवरा कर रखा है। फिर चाहे वह कोई भव्य स्मारक या राजघरानों द्वारा बनाए गए शानदार किले हों या फिर प्राचीन मंदिर या किसी बादशाह द्वारा बनाया गया मकबरा या अपनी अनोखी सांस्कृतिक विरासत हो, जिनको देखने दुनिया भर से लोग भारत आते हैं। आज भारत को देखकर ही विश्व के कई देशों ने अपनी पुरानी और ऐतिहासिक इमारतों को संरक्षण देना शुरू किया है। दोस्तों, भारत में ऐसे अनेक पवित्र धार्मिक स्थल हैं जो दुनिया भर में प्रसिद्ध हैं, जो धार्मिक पर्यटन को बढ़ावा देती हैं, जिसमें बारह ज्योतिर्लिंगों के दर्शन, वैष्णो देवी यात्रा, अमरनाथ यात्रा, कैलाश मानसरोवर यात्रा, चार धाम की यात्रा, दक्षिण भारत में स्थित अनेक पुराने भव्य मंदिर, पवित्र हिमालय दर्शन आदि मुख्य हैं। यह सब पर्यटन का ही तो स्रोत हैं। भारत के प्रमुख पर्यटन स्थलों में उत्तराखंड में स्थित कई शहर काशी, हरिद्वार, वाराणसी, जम्मू और कश्मीर, लेह लद्दाख, माउंट आबू, केरल, गोवा, आगरा, राजस्थान में स्थित ऐतिहासिक किले, बोध गया, अजंता एलोरा की गुफाएँ, मथुरा, शिमला, मसूरी आदि अनेक जगह जहाँ पर पर्यटकों को साल भर तांता लगा रहता है। दोस्तों, प्रयागराज और उज्जैन में होने वाले कुंभ और अर्ध कुंभ मेले को देखने के लिए भी दुनिया भर से लाखों लोग भारत पहुँचते हैं और कुछ हद तक यहाँ के लोगों को जनजीवन भी पर्यटन पर ही आधारित है। दोस्तों, भारत में राष्ट्रीय पर्यटन दिवस हर साल 25 जनवरी को मनाया जाता है।
अपने देश में पर्यटन को बढ़ावा देने तथा देश के लोगों को पर्यटन का महत्व समझाने व उन्हें पर्यटन उद्योग से जोड़ने के लिए तथा देश में नए रोजगारों को मौका पैदा करने के लिए उद्देश्य से भारत में राष्ट्रीय पर्यटन दिवस हर साल 25 जनवरी को मनाया जाता है। दोस्तों, अब मैं आपको पर्यटन के लाभ बताता हूँ। दोस्तों, पर्यटन किसी भी देश के सामाजिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक और आर्थिक विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। पर्यटन किसी भी देश की अर्थव्यवस्था को मजबूत करने में मील का पत्थर साबित होता है। विकासशील देशों के साथ साथ विकसित देशों में भी पर्यटन एक मजबूत उद्योग है जो वहाँ की अर्थव्यवस्था को मजबूती प्रदान करता है। पर्यटन ने लाखों लोगों को उनके गांव, शहर में ही रोजगार दिया है, जिससे उनका जीवन यापन होता है। पर्यटन उद्योग की सबसे बड़ी खूबी यह है कि इससे ग्रामीण क्षेत्रों में भी रोजगार के अवसर मिलते हैं। पर्यटन के जरिए लोग एक दूसरे के देश, वहाँ की भाषा, संस्कृति, रहन सहन, खान पान, इतिहास और जगहों आदि के बारे में जानते हैं। पर्यटन न सिर्फ हमारे जीवन के तनाव से हमें दूर करता है, बल्कि हमें कुछ समय के लिए आनंदित मौका होने का मौका भी प्रदान करता है। पर्यटन उद्योग भारत का तीसरा सबसे बड़ा विदेशी मुद्रा अर्जित करने वाला उद्योग है। देश के लगभग छः परसेंट लोगों को पर्यटन से रोजगार मिलता है। विदेशी पर्यटकों के प्रति आत्मीयता व सद्भावना दर्शाने के लिए अतिथि देवो भव जैसे कार्यक्रमों ने अपने देश की समृद्ध विरासत और सुसंस्कृत मूल्यों को भी दुनिया तक पहुंचाया है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं मैंने आपको विश्व पर्यटन दिवस, World Tourism Day, इसके बारे में पूरी जानकारी अच्छे से दे दी होगी। दोस्तों, अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने सारे फ्रेंड्स, रिलेटिव हर जगह इसे शेयर करें ताकि उनको भी ये जानकारी मिल सके। और दोस्तों, कमेंट बॉक्स में हमें बताएं कि आप इस साल कहाँ घूमने जाने का प्लान है या कहाँ घूम के आए। आपका कोई भी स्पेशल ऐसा टूर हो जिसके बारे में आप शेयर करना चाहते हैं तो हमें उसको कमेंट बॉक्स में लिखकर शेयर ज़रूर करें दोस्तों। और इसी के साथ यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।